Hi everyone, I hope आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे। मैं हूं यामिनी ठाकुर और मैंने एच पी allied सर्विसेज में फर्स्ट रैंक सिक्योर किया था और आज की इस वीडियो का टॉपिक भी यही होने वाला है कि कैसे आप इस एग्ज़ाम को अप्रोच करें, क्या strategy फॉलो करें और कौन सी टॉपिक्स पे आप ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और बिल्कुल भी स्किप ना करें। और मैं एडवाइस करूंगी आपको कि आप अपने साथ जो है एक कॉपी और एक पेन लेकर बैठे और जो भी मैं आपको टिप्स या फिर strategy बता रही हूँ, जो भी टॉपिक्स आपको बता रही हूँ, वो आप कहीं नोट डाउन कर लीजिए सो that आप अपनी तैयारी के टाइम उन चीज़ों को बिल्कुल भी मिस ना करें। तो सबसे पहले बात करेंगे अब इस एग्ज़ाम के pattern की। तो ये एग्ज़ाम थ्री स्टेजेस में होता है। सबसे पहले आपका है प्री, उसके बाद मेंस और उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन। प्री जो है आपका वो ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रहेगा, 200 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे 200 मार्क्स की। और अगर आप इसको, इसकी कट ऑफ क्लियर कर लेते हो तो आप नेक्स्ट स्टेज पे जाते हो मेंस, और मेंस और डॉक्यूमेंटेशन के मार्क्स क्लब करके आपकी जो है वो फाइनल मेरिट डिसाइड होगी, आपका रैंक डिसाइड होगा और उसके बाद ही आपको पोस्ट जो है असाइन होगी डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आप प्री के एग्ज़ाम के pattern को समझें, उसके सिलेबस को समझें सो that आप उसको क्लियर करके नेक्स्ट स्टेज पे जाएं, ठीक है। और मेंस में आपको जो है वो तीन पेपर्स देखने को मिलेंगे, वो हैं एक तो हिंदी का, सेकंड इंग्लिश का और थर्ड है आपका जीके का पेपर, ठीक है। और ये तीनों की तीनों ही पेपर जो है वो स्कोरिंग है और इनके मार्क्स काउंट होने वाले हैं। हिंदी और इंग्लिश के पेपर आपके 150 मार्क्स के रहते हैं, डेढ़ सौ डेढ़ सौ मार्क्स के, और जो आपका जीके का पेपर होता है वो 200 मार्क्स का रहता है। बट आज की वीडियो का जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा कि प्री को कैसे अप्रोच करें, उसको कैसे क्लियर करें, कौन से टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करें, किस पोर्शन से कितना आपको देखने को मिलता है एग्जाम में, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले अगर मैं बताऊं, प्री का जो पेपर है 200 क्वेश्चंस आते हैं आपको, उसमें से 60 टू 65% जो क्वेश्चंस है आपको वो आपको 2-3 पोर्शन से देखने को मिलेंगे। वो है हिमाचल, उसके बाद करंट अफेयर और उसके बाद आपका आता है हिस्ट्री, ठीक है। और जो रेस्ट ऑफ द पोर्शन होता है वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो थोड़े-थोड़े चंक है और वो उस चंक से भी काफ़ी ज़्यादा आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे और उसमें चांसेस कम रहते हैं कि आप उसमें मिस्टेक्स करो, ठीक है। जैसे कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट है, टीचिंग ऑफ गांधी है, उसके बाद इकॉनमी है, उसके बाद geography है, ठीक है। ये सारे साइंस है, ये सारे पोर्शन जो है आपको इसमें कवर करने पड़ेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ हिमाचल की, हिमाचल को कैसे कवर करें, तो हिमाचल को कवर करने के लिए आप इसको भी डिवाइड कर सकते हो स्टैटिक पोर्शन में और करंट पोर्शन में, ठीक है। current affairs आपके न्यूज़पेपर से कवर हो सकते हैं, हाईलाइटेड से करंट पूछेंगे इसमें आपसे, और साथ ही साथ बाकी का जो करंट है वो आपका इकोनॉमिक सर्वे और बजट से भी जो स्कीम्स होती है वो वहाँ से भी कवर हो जाता है हिमाचल के पोर्शन का। उसके बाद अगर मैं बात करूँ स्टैटिक पोर्शन में, जैसे geography हो गई, उसके बाद यहाँ पे हिस्ट्री हो गई, किंग्स हो गए, रूलर्स हो गए, ये सारे पोर्शन जो है आप किसी भी हिमाचल की बुक से फॉलो कर सकते हो जो आप ऑलरेडी फॉलो कर रहे हो। अगर मैं प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ, क्योंकि रिविज़न के लिए आपके लिए हिमाचल दर्पण आकाश पब्लिकेशन की एक बुक आती है, उससे आप रिवाइज़ कर सकते हो। बट इस बार अगर आप देखोगे तो काफ़ी क्वेश्चन जो है आपको हिमाचल में भी ऐसे देखने को मिलेंगे जो शायद उस बुक में नहीं थे। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप कैसे टैकल करें, तो इसके लिए बेस्ट है कि आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स को भी स्टडी करके जाए, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन इस बार रिपीट हुए थे प्रीवियस ईयर पेपर से ही। और ऐसा कुछ ना कुछ पोर्शन आपका रह ही जाता है पेपर में जो आपको लगेगा कि आपसे आपका प्रिपेयर नहीं है या फिर आपने उसमें अच्छा स्कोर नहीं किया है। तो एग्ज़ाम में वो देख के बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि अगर मैं आपको बात करूँ 200 मार्क्स का ये टोटल पेपर होता है, पर जो आपकी मैक्सिमम कट ऑफ जा सकती है वो 120, 100 एंड 120। इस बार जो कट ऑफ गई थी जनरल की अगर मैं बात करूँ तो I think 85 plus, 80 to 85 plus ऐसे आपकी कट ऑफ गई थी। हाँ, इस बार सीट्स थोड़ी ज़्यादा थी, हर बार सीट्स इतनी ज़्यादा नहीं आती है, पर फिर भी अगर सेफ स्कोर अगर आप मान के चलो तो 120 तक अगर आप अटैम्प्ट कर रहे हो, ठीक है, जो कि आपके सिर्फ 60% है, ठीक है, टोटल ओवरऑल पेपर की बात करें तो वो आपको सिर्फ 60% लेना है। तो ऐसे बिल्कुल भी उसको देख के नहीं घबराना है कि आपको जो है ये पोर्शन आपका कोई एक पोर्शन अगर आपका पेपर में अच्छा नहीं अटैम्प्ट होता है, ठीक है। हिमाचल के लिए मैंने आपको कहा geography है, हिस्ट्री है उसकी, ठीक है, उसके बाद उसके फेयर एंड फेस्टिवल, ये सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको किसी भी एक स्टैंडर्ड बुक में मिल जाएगी। आप हिमाचल के लिए आकाश दर्पण की, ठीक है, आकाश पब्लिकेशन की हिमाचल दर्पण को फॉलो कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई और स्टैंडर्ड बुक है तो आप उसको ही फॉलो कर दीजिए। इसको आप डिवाइड कर सकते हो, जैसे geography में आप डिवाइड कर सकते हो कि रिवर्स हैं, पासेस हैं, वैलीज़ है, ठीक है, और वैसे ही मैरिज है, फेयर है, फेस्टिवल है। इस तरीके से आप अपने सिलेबस को डिवाइड कर सकते हो और हर पोर्शन पे आप ध्यान दें सो that आपका कोई पोर्शन जो है यहाँ पे स्किप ना हो। उसके बाद अगर बात करें current affairs को कैसे अप्रोच करना है, तो current affairs के लिए आप एक रेगुलर मैगजीन फॉलो कर लीजिए, उसके बाद आप उसके एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस कीजिए, एक न्यूज़पेपर आप फॉलो कर लीजिए, तो आपका current affairs भी कवर हो जाता है। बट मिनिमम एक साल का current affairs आपको प्रिपेयर करना ही पड़ेगा, ठीक है। और current affairs में भी आपको क्वेश्चन जो है वो बहुत ही आपने देखे होंगे, अगर आप उसको भी डिकोड करें तो आपको कैसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, अवार्ड से रिलेटेड हो गए या फिर किसी बुक से रिलेटेड हो गए। उसके बाद आपको देखने को मिलेंगे इंडेक्स से रिलेटेड, रिपोर्ट से रिलेटेड, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा चंक जो है current affairs का भी आता है। 60 क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं current affairs के ही, 40, 50, 60 इस रेंज में आपके ये वेरी करते रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा होते हैं ये। और अगर आप इसमें अच्छा स्कोर कर लेते हो तो आप जो है काफ़ी ज़्यादा नज़दीक पहुँच जाओगे कट ऑफ के, ठीक है। और एक और बात जो इस बार के पेपर को अगर आप एनालाइज करो तो इनका पेपर का pattern थोड़ा सा डिफर जो डिफरेंस इन्होंने लाया है वो ये है कि जैसे मान लीजिए आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो आपसे इस तरीके से पूछते हैं कि ओनली वन करेक्ट है, ओनली टू है, वन एंड टू है, मतलब कॉम्बिनेशन बना के दे रहे हैं, तो आपको जो है एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन पता होना बहुत ज़रूरी है। तो जब भी आप इंडेक्स भी प्रिपेयर करें, इंडेक्स की रैंकिंग प्रिपेयर करें, तो आप इस सिर्फ ना सिर्फ करंट ईयर बल्कि उसके प्रीवियस ईयर का क्या रैंक था इंडिया का और उसके नेबरिंग कंट्री का क्या है, तो इस तरीके से एक डिटेल स्टडी जो आपको current affairs की आपको करनी पड़ेगी। और मल्टीपल रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नए हो तैयारी में तो आपको लगेगा कि आपको वो अच्छे से याद नहीं हो रहे, तो इसके लिए क्या है, सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल रिवीजन जब आप करोगे तभी वो आपको अच्छे से याद होंगे, ठीक है। तो current affairs के लिए मैंने आपको कहा मैगजीन फॉलो कर लीजिए, आप ऑनलाइन सोर्स भी पढ़ सकते हैं और एमसीक्यू प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि जब तक आप उसको उसी फॉर्मेट में आप तैयारी नहीं करोगे जिस फॉर्मेट में आपका पेपर आता है, तब तक ना तो सिर्फ आपको कॉन्फिडेंस, ना सिर्फ आपको कॉन्फिडेंस भी नहीं आएगा और साथ ही साथ आपको पेपर में रिप्रोड्यूस करने में वो सेम थिंग आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है, रिकॉल करने में। तो जितना हो सके वो उसके एमसीक्यू प्रैक्टिस कीजिए। अब बात करते हैं हिस्ट्री की। हिस्ट्री के लिए आपको पता है आपके पास एंशिएंट है, मिडवल है, मॉडर्न हिस्ट्री है। ज़्यादा चंक बेशक इसमें जो आता है वो मॉडर्न हिस्ट्री का आता है, बट अल्टरनेट ईयर्स में आपको देखने को मिला हुआ अगर आपने पेपर एनालाइज किए हैं तो हिस्ट्री और हिस्ट्री में एंशिएंट और मिडवल से भी कुछ टॉपिक्स आपके पूछ लिए जाते हैं, हाईलाइटेड से पूछते हैं। कई बार आठ से दस क्वेश्चन आपको एंशिएंट और मिडवल से भी देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो उसको भी अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि अभी तक नोटिफिकेशन भी नहीं आई है, तो आप उस पर भी ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। और मॉडर्न हिस्ट्री के 1857 के बाद का तो बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए, क्योंकि वो ना सिर्फ आपके प्री में बल्कि आपको मेंस में भी हेल्प करेगा। हिस्ट्री के लिए आप स्पेक्ट्रम फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद वही है कि इसके भी आप जितने हो सके एमसीक्यू प्रैक्टिस करें, क्योंकि वो आपके रिवीजन को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे और आपको एक कॉन्फिडेंस भी आता है कि आप इसको अटैम्प्ट कर सकते हो। उसके बाद अगर हम बात करें हिस्ट्री हिमाचल और current affairs के बाद geography की, तो geography के लिए मैंने जो है वो नाइन्थ ऑनवर्ड एन सी ही पढ़ी है, ठीक है। बट हाँ, इसको मैंने टॉपिक वाइज इसकी स्टडी की है, कोई एक पर्टिकुलर बुक फॉलो नहीं की है। टॉपिक में आपको इसको कैसे आप डिवाइड कर सकते हो, आप अगर pattern देखोगे प्रीवियस ईयर पेपर्स का तो आपको देखने को मिलेगा कि कुछ टॉपिक्स हैं जिनसे बार बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल क्लाउड्स है, आपकी स्ट्रेट्स है, ओशन करंट्स है, ठीक है, साइक्लोन्स है। तो इस तरीके से आप अपने पेपर को डिवाइड कीजिए, सिलेबस को डिवाइड कीजिए। कोई एक बुक से स्टिक रहेंगे तो हो सकता है आप उस पर अच्छे से ध्यान ना दें, ठीक है। पर हाँ, अगर आप टॉपिक वाइज स्टडी करोगे तो बिल्कुल भी आपका वो टॉपिक मिस नहीं होने वाला है। इसीलिए आप भी क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के पेपर्स को प्रैक्टिस कीजिए। उसके बाद जो भी टॉपिक्स आपको लग रहा है कि उन पेपर्स में आए हैं उनको एक जगह नोट करके उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करें और उसके एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस करें, जितने हो सके आप उसके एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस करें, ठीक है। उसके बाद अगर बात करूँ मैं इकॉनमी की, तो इकॉनमी ज़्यादातर करंट ओरिएंटेड ही आती है। हिमाचल के लिए तो मैं कहूँगी आप इकोनॉमिक सर्वे और बजट प्रिपेयर करके जाइए, उससे आपको हेल्प मिलेगी ना सिर्फ आपके प्री के लिए जबकि आप अपने मेंस में भी आंसर लिखोगे तो कुछ क्वेश्चंस वहाँ से डायरेक्ट आ जाते हैं मेंस के, ठीक है। स्कीम्स आ जाएंगी जो आपको इकोनॉमिक सर्वे और बजट में देखने को मिलेगी। इवन आप उसकी फिगर्स को यूज़ कर सकते हो, अपने आंसर में कोट कर सकते हो, जिससे आपके आंसर में भी आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो इकॉनमी के लिए मैंने आपको कहा इकोनॉमिक सर्वे और बजट आपके लिए काफ़ी है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ साइंस के लिए, तो साइंस के लिए सिक्स ऑनवर्ड टेंथ तक आप सारी एन सी आर टीज़ बहुत ही ईजी हैं वो अगर आप पढ़ोगे, ठीक है। टेंथ तक का सिलेबस ईजी था, उसको भी आप डिवाइड कर सकते हो टॉपिक में, कैसे लाइट है, लेंस है, ठीक है, बायो के अगर आप देखो विटामिन्स है और डिजीज़ है, इस तरीके से आप अपने सिलेबस को डिवाइड कीजिए और सो that आपका कोई भी पोर्शन जो है वो मिस ना हो, जो भी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो आपके बिल्कुल भी मिस ना हो, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें, हमारा हिस्ट्री हमने डिस्कस कर लिया है, geography कर लिया, इकॉनमी कर लिया है, पॉलिटी पे आते हैं। पॉलिटी के लिए सभी एक ही बुक फॉलो करते हैं, वो है लक्ष्मीकांत, ठीक है। बट पॉलिटी को अगर आप बिल्कुल नए हो तो ये बात बिल्कुल अपने माइंड में रखिए कि हर आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको हाईलाइटेड आर्टिकल्स पढ़ने हैं। और पॉलिटी में आर्टिकल्स के सिवा भी बहुत कुछ है, जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पूछी जा सकती है, क्वालिफिकेशन पूछी जा सकती है किसी पोस्ट से रिलेटेड। तो लक्ष्मीकांत में आपको वो हर चीज़ देखने को मिल जाएगी, उसका भी आप मल्टीपल रिवीजन कीजिए। हो सकता है स्टार्टिंग में आपको चीज़ें याद नहीं रह रही हो, बट धीरे धीरे आपको वो सारी चीज़ें टाइम के साथ याद होती रहेंगी, ठीक है। तो पॉलिटी को भी आप सिर्फ एक बुक से कवर कर सकते हो। उसके बाद अगर मैं बात करूँ geography, economy, current affair, books, books में आपके साथ सारी डिस्कस, हाँ गांधी की टीचिंग की रह गई है, टीचिंग ऑफ गांधी, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका चंक है जो आपको ना सिर्फ आपको प्री में बल्कि मेंस में भी आपको इसके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए मैं कहूँगी कि मैंने इसके लिए कोई बुक एज सच फॉलो नहीं की थी, पर मैंने ऑनलाइन सोर्सेज इसके लिए फॉलो किए थे। आप इसको कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, आप गांधी के जो लाइफ का फेज़ है, लाइफ है, उसको आप कुछ फेजेस में डिवाइड कर सकते हो, लाइक चाइल्डहुड में, ठीक है, कहाँ पे उनका बर्थ हुआ था, कहाँ उनकी एलिमेंट्री एजुकेशन हुई थी। उसके बाद उनका एक दूसरा फेज़ आता है जब वो साउथ अफ्रीका गए थे, वहाँ पे उन्होंने क्या-क्या किया था, कौन सी मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। और उसके बाद जब साउथ अफ्रीका से वो वापस इंडिया आए तो इंडिया में कौन-कौन से उन्होंने मूवमेंट्स स्टार्ट की। तो इस तरीके से आप गांधी के फेज़, गांधी की लाइफ के डिफरेंट डिफरेंट फेजेस पे एम सी क्यूज़ जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑनलाइन सोर्सेज में आपको बहुत अच्छे इस पे एम सी क्यूज़ देखने को मिल जाएंगे और इसको बिल्कुल भी इग्नोर ना करके जाइए, क्योंकि इससे आपको बहुत अच्छे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। इवन गांधी ने कौन सी बुक्स लिखी है, कोई उनका न्यूज़पेपर था, इस तरीके से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हो। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि उसको कैसे आप फोकस करें, बट प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ईयर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं गांधी की लाइफ से रिलेटेड, ठीक है। उन्होंने किसी की हेल्प ली थी तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, या फिर किसी मोमेंट में वो जेल गए थे, कितने टाइम के लिए वो जेल में रहे थे, ठीक है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद।
डिज़ास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड भी अगर बात करें तो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का एक्ट है, उससे रिलेटेड वेरियस इंस्टीट्यूट्स हैं, उनकी लोकेशन क्या है, उसके बाद कोई अथॉरिटी है, for example national disaster management authority है, इसको कौन चेयर करता है, या फिर आपके करंट में कोई कॉन्फ्रेंस हुई है, मीटिंग हुई है डिज़ास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है डिज़ास्टर मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो सबसे पहले आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है जब भी आप प्री के एग्ज़ाम के लिए फोकस कर रहे हैं कि आप सिलेबस को भी फर्दर टॉपिक्स में डिवाइड कीजिए, सो दैट आपका कोई भी टॉपिक जो है वो मिस ना हो। मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस किए हैं, आप उनको एक जगह नोट करके जो है रख लीजिए, सो दैट जब आप अपनी तैयारी कर रहे हो, कोई पोर्शन रिवाइज कर रहे हो तो वो आपके मिस ना हो। और मल्टीपल रिविज़न और प्रीवियस ईयर पेपर्स को जितना हो सके उनको स्टडी कीजिए, एनालिसिस कीजिए और रिवाइज़ कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मेंस की strategy. तो आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड थैंक यू.